हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? फ्रेंड्स, आप लोगों ने देखा होगा कि मेरे वीडियो एक सीक्वेंस में आ रहे हैं। उसी सीक्वेंस में मैं आप लोगों को एक नया sound test सुनाना चाहता हूं और ये sound test अभी मैं आप लोगों को जो सुनाऊंगा वो होगा इन दोनों थ्री वे स्पीकर बॉक्स के बीच में। एक ये जो थ्री वे स्पीकर बॉक्स है ये तो बहुत ही पुराना है, यानी कि 25 से 35 साल पुराना हो सकता है ये। इसका जो स्टिकर लगा हुआ है स्पीकर बॉक्स की बैक साइड में वो 90 वाट बता रहा है और कागज़ का स्टिकर लगा हुआ है। उसी से अंदाज़ा लगा रहा हूँ कि ये 25 साल से ज़्यादा पुराना है। आप लोग बता सकते हैं कितना पुराना है। और 12 इंच का इसका वूफर है, जबकि ये जो थ्री वे स्पीकर बॉक्स है ये डोजी साउंड का है, जिसमें डोजी साउंड का ही 10 इंच का वूफर लगा हुआ है 100 वाट का, और डोजी साउंड का ही मिड रेंज है और डोजी साउंड का ही सिल्क डोम ट्विटर लगा हुआ है। और साउंड किंग का amplifier मेरे पास है इसी के साथ का, जिसके मैंने आप लोगों को बहुत सारे वीडियोस बना के दिखाए हैं, sound test सुनाए हैं। इसमें जो क्रॉसओवर लगा है वो भी डोजी साउंड का ही लगा हुआ है, थ्री वे क्रॉसओवर। तो मैं इन दोनों ही थ्री वे स्पीकर बॉक्स की साउंड आप लोगों को सुनाना चाहता हूँ। वैसे कंपैरिजन नहीं होना चाहिए इनका बीच में, क्योंकि इस जो ये विंटेज स्पीकर बॉक्स है थ्री वे, इसमें डबल मिड रेंज लगे हुए हैं और डबल ट्विटर लगे हुए हैं, जबकि इसमें एक सिंगल मिड रेंज और सिंगल ही ट्विटर लगा हुआ है। एनी how दोनों ही स्पीकर बॉक्स की वाटेज जो है लगभग मोर और लेस सेम है, क्योंकि ये डोजी साउंड का three way speaker box hundred watt का है तो ये 90 वाट का है। वैसे ये पुराना जो स्पीकर बॉक्स है 90 वाट लिखा ज़रूर है, लेकिन बहुत ज़्यादा पावरफुल है। इन दोनों का ही मैं sound test करने वाला हूँ, यानी कि इन दोनों में मुकाबला करने वाला हूँ। आप लोगों को सुनाना चाहता हूँ कि दोनों ही स्पीकर बॉक्स की साउंड कैसी निकल के आती है। वैसे मेरे पास एक 120 वाट का भी स्पीकर बॉक्स है जो कि सील्ड एनक्लोजर में मैंने बना रखा है। ये स्वीटन कंपनी का है, 10 इंच का ही वूफर लगा है जो कि 120 वाट का है। लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों को इन थ्री वे स्पीकर बॉक्स की साउंड में कंपैरिजन सुनाना चाहता हूँ। वैसे एक थ्री वे स्पीकर बॉक्स और है मेरे पास जो कि बिरको कंपनी का है, जिसमें 10 इंच का वूफर है, लेकिन उसकी वाटेज बहुत ज़्यादा कम है। अब मैं आप लोगों से एक ही चीज़ पूछना चाहता था कि सबसे पहले आप इन दोनों थ्री वे स्पीकर बॉक्स को किस amplifier के साथ सुनना चाहते हैं। मेरे पास ऑप्शन है, मैं आप लोगों को इन दोनों ही स्पीकर बॉक्स को साउंड किंग के amplifier पे भी प्ले करके दिखा सकता हूँ और ये जो Woodstock के विंटेज amplifier और इक्वलाइज़र है इसके साथ भी प्ले करके दिखा सकता हूँ। लेकिन यदि मैं ये amplifier और इक्वलाइज़र यूज़ करूँगा तो आप लोग बोलेंगे कि मैंने डोजी साउंड के साथ पार्शलिटी की, क्योंकि ये जो amplifier और इक्वलाइज़र है Woodstock का, ये इस Woodstock के स्पीकर बॉक्स के अकॉर्डिंग डिज़ाइन है। तो मैं ये सोच रहा था कि सबसे पहले मैं आप लोगों को साउंड किंग के amplifier के साथ ही ये sound test सुनाना चाहूँगा। आप लोग बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में लिख के और अभी अपनी राय दे सकते हैं यदि आप कुछ बताना चाहें तो। फ़िलहाल मैं आप लोगों को ये जो साउंड किंग का amplifier है जो कि हंड्रेड प्लस हंड्रेड वाट का है, इसके साथ इन दोनों स्पीकर बॉक्स को प्ले करके दिखाऊंगा और दिखाऊंगा कि आजकल के न्यू जनरेशन के थ्री वे स्पीकर बॉक्स में और ये बहुत पुराने जो vintage three way speaker box हैं, इनकी साउंड में कितना ज़्यादा डिफरेंस है। Thank you दोस्तों, जुड़े रहिए मेरे चैनल से और चैनल सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑल ज़रूर दबाइए ताकि आप लोगों को मेरे वीडियो सबसे पहले मिल सके।